हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 8 के फर्स्ट पार्ट के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ए पार्ट में क्या है? Zinc and aluminium can be distinguished by heating a metal powder with concentrated sodium hydroxide solution. यानी कि हमारे पास दो मेटल है, एक zinc है और दूसरा हमारे पास क्या है, aluminium है, और दोनों का रिएक्शन किसके साथ कर रहे हैं हम लोग, दैट इज sodium hydroxide के साथ। किसके साथ कर रहे हैं, दैट इज sodium hydroxide के साथ। तो ये क्या करेगा, जब इसको हम लोग हीट करेंगे ना तो ये फॉर्मेशन करेगा सोडियम जिंकेट का। किसका फॉर्मेशन करेगा, सोडियम जिंकेट का ये फॉर्मेशन करेगा, और उसके साथ साथ ये रिलीज करेगा क्या, दैट इज हाइड्रोजन गैस, है ना, एच टू गैस जो है ये रिलीज करेगा। सेम केस यहां पर देखें तो ये सोडियम एल्यूमिनेट बनाएगा, यानी कि N A A L O three, नहीं सॉरी ओ टू, है ना, प्लस एच टू गैस ये रिलीज करेगा। क्या बोल रहा है, क्या इसको हम लोग डिस्टिंग्विश कर सकते हैं? देखो ये भी हमारा क्या है, सॉल्ट है, ये भी हमारा सॉल्ट है, तो यहां पर सिंपल फॉर्म में इसका हम लोग लिख देंगे आंसर नो, हम लोग इसको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते। अब बोलोगे सर क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि रीजन यहां पर है ना कि aluminium और zinc है ना, aluminium और zinc जैसे बेस के साथ रिएक्शन करके आ, हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन करता है, उसी टाइप से अगर इसको एसिड के साथ भी रिएक्शन कराया जाए ना तो भी ये गैस का फॉर्मेशन करेगा, है ना। और दोनों ही केस में क्या निकल रहा है, सॉल्ट ही तो निकल रहा है। तो क्योंकि ये एम्फोटेरिक होता है नेचर में, aluminium हो गया, zinc हो गया, लेड हो गया, स्टेन टीन हो गया, ये सब क्या होते हैं कि नेचर में कैसे होते हैं, एम्फोटेरिक होते हैं। एम्फोटेरिक का मतलब होता है जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करे, और इसी प्रॉपर्टी के कारण सिंपल फॉर्म में क्या होता है, इसको डिस्टिंग्विश नहीं किया जा सकता है जब किसी बेस के साथ जैसे sodium hydroxide के साथ रिएक्शन किया जा सके। लिखेंगे नो, है ना, it can not be, it can not be distinguish, है ना, इट कैन नॉट बी डिस्टिंग्विश। अब आप बोलोगे सर इसका रीजन क्या होगा, due to, due to amphoteric in nature, है ना। इसको थोड़ा सा स्पेस बना लेते हैं, ड्यू टू एम्फोटेरिक प्रॉपर्टीज, ये भी आप लिख सकते हो, due to amphoteric properties, due to amphoteric properties of, of किसका, zinc एंड aluminium, है ना, zinc और aluminium के एम्फोटेरिक प्रॉपर्टीज के कारण हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आ जाओ बी पार्ट में चलते हैं। बी पार्ट में क्या है, calcium nitrate and lead nitrate can be distinguish by adding sodium hydroxide solution. ये तो देखना पड़ेगा सर, क्या है हमारे पास? calcium nitrate है, ये हमने लिख लिया calcium nitrate, और उसके साथ साथ है lead nitrate, यानी कि PB NO three whole twice. दोनों को किसके साथ कर रहे हैं ऐड? ammonium hydroxide के साथ। ammonium hydroxide का फॉर्मूला क्या होता है? NH4OH। इसमें भी क्या होगा? That is NH4OH, है ना। sodium hydroxide solution के साथ इसको क्या कर रहे हैं, सॉरी ammonium hydroxide solution के साथ ऐड कर रहे हैं। याद करो पीपीटी में आपको ये जो रिएक्शन है वो गिवन है। जब calcium nitrate जो है ना, अगर वो ammonium hydroxide के साथ रिएक्शन करता है तो यहां पर कोई भी रिएक्शन नहीं होता, है ना, नो रिएक्शन। अब बोलोगे सर ये नो रिएक्शन क्यों हो गया सर? रीजन है ना कि यहाँ पर कोई भी पीपीटी का फॉर्मेशन नहीं होता। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन चैप्टर का है ये सिंपल फॉर्म में, तो यहाँ पर कोई भी प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन नहीं होता। रीजन यही है कि इसके कारण कोई भी रिएक्शन हमें देखने को नहीं मिलता। जबकि लेड के केस में लेड पीपीटी जो है उसका फॉर्मेशन करता है। जैसे यहां पर आप डबल डिस्प्लेसमेंट कर दो तो क्या हो जाएगा, that is यहां पर हो जाएगा पीबी, पीबी हाइड्रोक्साइड, है ना, lead hydroxide का फॉर्मेशन होगा और उसी के साथ साथ ammonium nitrate का फॉर्मेशन होगा, NH4 NO3। यहां पर अगर आप देखो ना तो ये पीपीटी का फॉर्मेशन करता है। किसका करता है? ये पीपीटी का फॉर्मेशन करता है। इसका कलर भी आप याद रखोगे, lead hydroxide का कलर कैसा था? व्हाइट, है ना, कैसा कलर था? That is white colour का ये हमें देखने को मिलता है। यानी कि यहां पर क्या होता है, व्हाइट पीपीटी का फॉर्मेशन जो है वो होता है। तो इस टाइप से सिंपल फॉर्म में ये जो रिएक्शन वाले क्वेश्चन है ना, क्या खतरनाक है। तुम्हें लगेगा कि यहां पर तो डबल डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, है ना, कि ये इसके पास चला जाए, कैल्शियम जो है हाइड्रोक्साइड के पास चला जाए, ये आ जाएगा यहाँ के पास और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। तो बहुत अच्छे तरीके से इन सारे के सारे क्वेश्चंस को जो है वो आप देख लोगे। तो इस बेसिस पे इसका आंसर था कि क्या हम लोग डिस्टिंग्विश कर सकते हैं? बिल्कुल डिस्टिंग्विश कर सकते हैं इसको कि अगर पीपीटी का फॉर्मेशन नहीं करेगा पक्का चल जाएगा कि वो calcium nitrate है, और अगर पीपीटी का फॉर्मेशन कर रहा है इसका मतलब पक्का चल जाएगा कि वो हमारा कौन सा होगा, that is lead nitrate होगा। I hope कि ये पार्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इसके सेकंड पार्ट के सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। All the very best for your upcoming examination.